Hello friend, आज मैंने mangaya है डिजिटेक का wireless mic, जिसको आप अपने फ़ोन में लगा के बहुत अच्छी से recording कर सकते हो। और हम इसको अनबॉक्स करके देखने वाले हैं इसमें क्या-क्या है। अभी आप देख सकते हो, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे ये दो चीज़ें दिख रही हैं। तो यहाँ पे ये जो है ये और ये Mic है, इसको आपको अपने फ़ोन में लगाना है और इसको आप अपने कॉलर पे लगा सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे वायर वाला Mic अभी यूज कर रहा हूँ। अनबॉक्स करके मैं आपको दिखाता हूँ इसमें कैसे आवाज़ रिकॉर्ड होती है।
तो यहाँ पे हमारा ये Mic है, इसको हम करते हैं अनबॉक्सिंग। तो यहाँ पे हम इसे अनबॉक्स करते हैं। इसको पॉलीथीन हम आराम से इसको आपको निकालना है और यहाँ पे पॉलीथीन निकलने के बाद आपका Mic का ये बॉक्स आराम से खुल जाएगा। इसको बस आपको बाहर की तरफ खींचना है और यहाँ पे आपका Mic निकल आएगा। तो यहाँ पे ये हमारा Mic, और इसमें यहाँ पे आपको दो चीज़ें मिलती हैं। ये हमारा रिसीवर है जो हमारे फ़ोन में लगेगा और ये हमारा wireless mic है। इस Mic में यहाँ पे आप देख सकते हो टाइप सी का चार्जिंग दिया है। यहाँ पे टाइप सी की एक केबल भी होनी चाहिए। और ये हमारा ट्रां ये हमारा रिसीवर है और इस रिसीवर रिसीवर को हमको फ़ोन में लगाना है और इसमें एक केबल होनी चाहिए। यहाँ पे एक देखते हैं, यहाँ पे ये हमको एक कैरी बैग मिल जाता है जिसमें आप अपना Mic आराम से रख सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का कैरी बैग है। और यहाँ पे ये जो है इसमें मेरे ख्याल से इसमें केबल होनी चाहिए क्योंकि Mic को चार्ज भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पे टाइप सी की केबल है ये शायद, हाँ ये टाइप सी केबल है। और इस केबल को यूज करके आप अपने कोई भी नॉर्मल चार्जर में लगा के और अपना Mic आप चार्ज कर सकते हो। तो यहाँ पे ये ट्रांसमीटर, इसमें तो कोई ज़रूरत पड़ेगी नहीं, ये फ़ोन में लगेगा, इसको चार्ज नहीं करना है आपको। और यहाँ पे ये हमारा Mic है और इसको आपको टाइप सी केबल से किसी भी मोबाइल के चार्जर से आप इसे चार्ज कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारा ये Mic आसानी से चार्ज भी हो जाएगा। तो बस इतनी ही चीज़ें हैं। और यहाँ पे ये आपका आपके Mic के ऊपर इसे आप लगा सकते हो यहाँ पे, जिससे आपकी थोड़ा से नॉइज़ कंट्रोल होगा। और नहीं भी लगाते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हम इसे यहाँ पे लगा देते हैं। ये थोड़ा से हमारी आवाज़ की क्वालिटी बेटर करेगा। तो यहाँ पे इसे आसानी से ऐसे लगा देना है, बस यहाँ पे लग चुका है। और बस हम इसको अब केबल इसमें से निकाल देते हैं। केबल की अभी कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि अभी ये चार्ज ही है। तो बस यहाँ पे हमारा Mic तैयार है, अब इसे हम यूज कर सकते हैं। और चलते हैं, अब देखते हैं इसकी आवाज़ कैसे।
यहाँ पे आप देख सकते हो यह भी जो मेरी recording हो रही है ये डिजिटेक का wireless mic से रिकॉर्ड हो रहा है वीडियो। तो अभी यहाँ पे मेरी वॉइस क्वालिटी कैसे आ रही है आप मुझे कमेंट करके बताओ। और इसको मैं यहाँ से इसे अपने शर्ट में ऐसे या फिर आप टी शर्ट वगैरह में ऐसे लगा सकते हो और आराम से अपनी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। Mic को लगा के कॉलर पे आप आसानी से वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। इसको कनेक्ट करने में मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम आई है क्योंकि जब मैं अपने फ़ोन में रिसीवर लगाया तो वहाँ पे उसमें कोई लाइट ही नहीं जल रही थी और इसमें ब्लिंक कर रही थी लाइट, तो कनेक्ट नहीं हो रहा था। अगर आपके Mic और रिसीवर दोनों में रेड लाइट जलने लगे तो आप समझ जाओ कि मेरा Mic कनेक्ट हो चुका है। अगर आपके रिसीवर में लाइट नहीं जल रही तो आप समझो कि आपका Mic अभी कनेक्ट नहीं है। जब मैं अपने फ़ोन का ओटीजी ऑन किया हूँ तब जाके मेरा रिसीवर चालू हो गया है। मुझे पहले नहीं पता था कि मेरे फ़ोन में ओटीजी ऑन है या नहीं। जब भी आप wireless mic लगाओ डिजिटेक का ये वाला, तो उसमें अपने फ़ोन में ओटीजी ऑन करके लगाओ, तभी आपका Mic कनेक्ट हो जाएगा। जब दोनों में रेड लाइट, रिसीवर और Mic दोनों में रेड लाइट जलने लगे तो आप समझ जाओ कि मेरा Mic चालू हो गया। और मेरी अभी जो वॉइस क्वालिटी आप सुन रहे हो तो ये जो मेरी आवाज़ है ये डिजिटेक के wireless mic से आवाज़ आ रही है। ऐसे कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.